हेलो एवरीवन, राधे राधे, जय श्री कृष्णा। कैसे हो आप सब फ्रेंड्स? आई होप कि आप सब ठीक होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। तो फ्रेंड्स अभी है दोपहर का टाइम और घर का जितना काम था वो सारा हो चुका था। तो मैं यहाँ पे हो रही थी थोड़ा सा तैयार क्योंकि मुझे कहीं जाना था, थोड़ी यहीं पे पड़ोस में जाना था, वैसे मार्केट वार्केट कहीं नहीं जाना था। तो बस मैं यहाँ पे थोड़ा सा तैयार हो रही थी। तो बस ये दोनों बैठे हैं, मौसी भांजा टीनी और अभिनव। अभिनव की आज छुट्टी थी क्योंकि इनके स्कूल में छोटे बच्चे, जो छोटी क्लास के बच्चे हैं उनका है फंक्शन, तो इस वजह से बड़े बच्चों की हो रखी है छुट्टी। और लेकिन मानू स्कूल गया हुआ है और मानू अभी आएगा डेढ़ बजे, अभी साढ़े बारह बजे थे। तो ये दोनों मेरे साथ मजाक कर रहे थे। चलिए मैं आपको भी सुनवाती हूँ क्या बोल रहे थे ये।
ठीक है।
अरे एक शाम से के टाइम को।
अच्छा
हाँ।
ठीक है, चल मैं जाती हूँ अब थ्रेडिंग करवाने के लिए। एक तोल बारी है, तू दे दे, ये वाला दे, अच्छा लगे।
हीरोइन वो भी नहीं लगा बटन।
हीरो तो हम हैं, वो तो हम जन्म जाते हैं टोली।
जब तुमने देखा है ना मुझे मानो की याद है, मगर मानो का भी नहीं है। हाँ।
हम्म देखो मैं मासूम बता रही है।
हमें पता है इस चेहरा के पीछे कितने चेहरे छुपे हैं।
चलिए यस,
मासूम चेहरे के पीछे कितने चेहरे हैं।
ये जो जितने बैठे हैं ना, एक इसको छोड़ के, इसको इसको छोड़ के ना, इसको छोड़ के बस
आग उबलने वाली।
जा रहे हम तुम्हें छोड़ के, याद करोगे। अब हम नहीं मिलेंगे दो घंटे तक आपसे। बाय।
तो क्या करेगी? चुपचाप दस मिनट में आ जाओ वापस कर
नहीं आऊंगी, नहीं आऊंगी,
नहीं
नहीं आऊंगी टोली मैं,
पानी निकल गया भाई साहब को फोन करो।
मैं नहीं आऊंगी, जा ठीक है। पैसे ले लेती हूँ, बाय। अभी ना मानू को लिए बेटू, ठीक है। I am going going going. हाँ फोन ही लेके जाऊँगा और।
तो बस फ्रेंड्स मैं आ गई थी यहाँ पे अपनी थ्रेडिंग बनवा के और मेरी जो थ्रेडिंग के, की ग्रोथ है वो काफ़ी जल्दी आ जाती है। दस पंद्रह दिन में ही मेरे जो थ्रेडिंग के बाल हैं वो छोटे छोटे से बाल दिखाई देने लगते हैं, जो मुझे अपने फेस पे बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते। इसलिए मैं फिर ना पंद्रह दिन के बाद मुझे अपनी थ्रेडिंग करवानी ही पड़ती है। तो बस फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए मानू भी स्कूल से आ गया है और मैं यहाँ पे बना रही हूँ आलू प्याज की पकौड़ी। अभी का मन है खाने का। तो यहाँ पे बैठा है मानू मेरे पास, मैंने इसको अपने पास ही बिठाया क्योंकि इसकी और मान अभिनव की हो गई है थोड़ी सी लड़ाई, क्योंकि ये जिद बहुत ज़्यादा करता है और इनकी आपस में लड़ाई होती है ना तो अधिकतर जो गलती होती है ना वो इसी की होती है नाइन्टी नाइन परसेंट, क्योंकि अभी छोटा है, समझ नहीं है इस वजह से।
हम भी छोटे थे तो हम भी लड़ा करते थे आपस में, भाई बहन, बहनें। तो कोई बात नहीं धीरे धीरे समझ जाएगा। पता है क्या गलती तो वैसे इसी की होती है अधिकतर। अब जो अभिनव की चीज़ें होती हैं वो भी इसी को चाहिए होती हैं और इसकी जो अपनी है वो तो इसी की है ही। तो वैसे इनकी हो रही थी लड़ाई, मैंने इसको इसी वजह से अपने पास यहाँ पे बिठा लिया है। और मैं यहाँ पे बना रही हूँ, मैंने अभी आपको बताया आलू प्याज की पकौड़ी। तो मैंने यहाँ पे सिर्फ एक ही बड़ा सा आलू लिया है और उसको कट कर लिया है छोटे छोटे पतले पतले स्लाइस में। और सबसे पहले तो मैं सिर्फ आलू आलू की ही पकौड़ी बनाऊंगी क्योंकि कान्हा जी को भोग लगाना है। और इसमें डालूँगी सिर्फ एक हरी मिर्च। और पता है क्या, यहाँ पे जहाँ मैं रहती हूँ यहाँ पे हरी मिर्च बड़ी तीखी होती है बहुत ही, तो इसलिए मैं सिर्फ एक ही मिर्च डालती हूँ क्योंकि मुझे ही हिचकियाँ लग जाती है, फिर मैं बच्चों को कैसे खिलाऊँ इतनी तीखी मिर्च। तो हम मिर्च भी कम ही खाते हैं। तो यहाँ पे मैं सारा कुछ मतलब आ, <laughs> तेल डाल दिया है कढ़ाई में, गर्म होने के लिए रख दिया है। और उसके बाद मैंने यहाँ पे डाल लिए हैं सारे मसाले जितने भी पकौड़ी में डालने होते हैं, नमक, हल्दी, मिर्च, हरी मिर्च और थोड़ा सा हींग, थोड़ी सी डालूँगी इसमें कसूरी मेथी जिसका टेस्ट भी काफ़ी अच्छा आता है। अभी मैं डाल रही हूँ धनिया पाउडर भी डाला है, ये मैंने डाली हल्दी, धनिया पाउडर और उसके बाद बस साथ के साथ इसको बंद करके रखते जाऊँगी क्योंकि काम फैल जाता है वो भी अच्छा नहीं लगता। और यहाँ पे ये मैंने इसमें अलग से एक जो मेरे पास डब्बा है इसमें मैं कसूरी मेथी रखती हूँ, ये डाल दिया कसूरी मेथी। और ये बनाने के बाद ही प्याज की पकौड़ी बनाऊंगी। और प्याज वैसे तो अभिनव को ना सिर्फ आलू आलू की ही पकौड़ी अच्छी लगती है, प्याज की तो मैं और टीनी ही खाएंगे, ये सिर्फ आलू की खाते हैं दोनों भाई। और साइड में रख दिया मैंने चाय बनने के लिए भी। और यहाँ पे कर लिया है मैंने अपना घोल तैयार। और ये देखिए ये बिल्कुल मेरे पास ही अड़ के बैठेगा, मैं इसको बोल रही हूँ कि थोड़ा पीछे होके बैठ जाओ बेटा, कभी आप जल ना जाओ। तो बस छेड़खानी करता ही रहेगा, करता ही रहेगा और देखता रहेगा मम्मा कैसे कैसे बनाती है। तो बस मैं यहाँ पे बना रही हूँ पकौड़ी। किस किस को ठंड में इस तरह का खाना चटपटा अच्छा लगता है, पकौड़ी वकौड़ी ज़रूर बताना। वैसे मैं तीन चार दिन के बाद तो इस तरह का, जैसे अब छुट्टियाँ पड़ जाएगी ना आगे बच्चों की, अब एक तारीख से तो शायद पड़ ही जाएंगी। वैसे ठंड इतनी ज़्यादा हो रखी है, मुझे तो ये लग रहा है कि ना बस एक दो दिन में इनकी छुट्टियाँ पड़ने वाली हैं। तो चलिए फिर भी, फिर तो और भी ज़्यादा बनेंगे क्योंकि अभी तो ना अभिनव को बड़ा शौक़ है इस तरह की चीज़ें खाने का, मुझे भी ऐसे ही बताऊँ तो अभी का क्या मैं नाम लूँ। <laughs> तो बस इसलिए मैं ना फिर आलस नहीं करती। और मेरे बच्चे अगर कुछ भी बोल ले ना कि मम्मा ये बना लो, तो मेरा मन करता है कि चल बच्चों ने बोला है तो ज़रूर बनाती हूँ। तो यहाँ पे मानू जा रहा है, मानू के मैंने हैंड वॉश करवा दिए हैं कान्हा जी को भोग लगाने के लिए।
और उसके बाद मैंने यहाँ पे डाल ली है, सिर्फ एक ही प्याज डाल ली है। और जो मेरी प्याज है ना, मेरे घर में प्याज कम ही यूज़ होती है, तो उनके ऊपर जैसे प्याज के ऊपर वो फलियाँ से नहीं आ जाती हैं, वो आ जाती है, तो वो भी मैंने इसमें कट करके डाल ली थी। और प्याज को भी कट करके डाल लिया और सारी ही पकौड़ी बन के हो गई है तैयार। और मैंने ना पता है क्या कम ही बनाई है, बस थोड़ा सा ना जैसे टेस्ट के लिए, क्योंकि हमने ना अभी एक बजे के करीब ही खाना खाया था, तो इतनी भूख भी नहीं थी। लेकिन वही बात है, जब बच्चे ने बोला है Abhinav ने तो मैं ज़रूर बनाऊंगी। तो बस इधर बन रही है चाय भी, और ये इसमें भी उबाल आ गया है तो मैंने इसमें डाल दिया है दूध। और यहाँ पे फिर से ये शुरू हो गए थे शायद दोनों भाई, तो मैं इनको कुछ देख रही थी कि ये क्या कर रहे हैं। तो बस काम भी करते जाओ और बच्चों का भी ध्यान रखते जाओ, यही ज़िंदगी है एक लेडी की। तो बस मैं भी यहीं पे वही कर रही थी। तो यहाँ पे बन गई है मेरी प्याज वाली भी पकौड़ी और कान्हा जी को भी लग गया है भोग। और मैं अपने बच्चों से अधिकतर इस तरह के जैसे भोग लगवाना भगवान जी को ये सब करवाती हूँ। और ये देखिए ये बन गई हैं यम्मी यम्मी सी पकौड़ियाँ। और चलिए आप भी आ जाइए, सब खा लेते हैं <laughs> दोपहर में ही। और अभी बन रही है चाय, चाय बनने में भी टाइम लगेगा। तो बस यहाँ पे बन गई थी चाय भी। और मैंने बच्चों के जो थोड़ी थोड़ी चाय डाल के उनके उसमें तो डाल दिया था दूध, और अपनी और टीनी के लिए लिए चाय और ले लिया साथ में सॉस। तो बस फ्रेंड्स ये था नेक्स्ट डे। और ये वो जो वीडियो था वो पहले दिन का था, ये था अगले दिन सुबह का। और आज है ट्वेंटी फोर दिसंबर। तो आज मानू के स्कूल में फ़ंक्शन था क्रिसमस डे का, क्योंकि जो क्रिसमस डे है वो संडे का पड़ रहा है, तो स्कूल में ये ना एक दिन पहले ही सेलिब्रेट कर रहे हैं। तो यहाँ पे अब मानू बन के जाएगा सेंटा क्लॉज। <laughs> और क्यूट सा लगता है। और पता है क्या, ये वाले जो इसके कपड़े थे, ये ड्रेस थी, ये मैं ना इसके पिछले साल लेके आई थी और अब की साल इसको थोड़ा सा ऊंचा हो गई थी। तो बस ये बन गया यहाँ पे देखिए सेंटा क्लॉज क्यूट सा। और यहाँ पे कर रहा है आपको हेलो सबको, आप भी कर दीजिए मानू को। तो बस ये मैंने इसको कर दिया है यहाँ पे तैयार और क्यूटू से बन गया। और साइड में जो बैठा है ना Abhinav और आदिव बैठे हुए हैं, और आदिव मानो Abhinav ने आदिव को भी कैप लगा दिया है सेंटा की। वो भी देखिए कैसे बैठ के देख रहा है कि क्या क्या हो रहा है। सुबह में ना जैसे हम मैं इनको तैयार करती हूँ तो ये इस तरह से देखता रहता है कि ये सब क्या हो रहा है। <laughs> तो बस ठंड बहुत है तो इसलिए मैंने ना अभी मानू को नीचे से पहले एक कैप लगा दी है और फिर लगा दी है ऊपर से सेंटा वाली कैप। ये देखिए, क्योंकि ठंड बहुत है, बहुत ही ज़्यादा है सच्ची में। बच्चों को ठंड से बचाना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। ज़रा सी लापरवाही फिर खांसी जुकाम वही सब हो जाता है।
तो बस यहाँ पे ये हो गया है तैयार। और फ्रेंड्स अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दिया करो और प्लीज़ सब्सक्राइब कर लिया करो। आपका एक सब्सक्राइबर बढ़ता है तो मुझे बहुत ही अच्छा लगता है। और बस यही बोलूँगी, अगर पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर लिया करो। तो ये देखिए मेरा क्यूट सा बन के यहाँ पे तैयार हो गया है सेंटा। और सच में क्यूट लगते हैं ना बच्चे। <laughs> तो बस अभी फिर उसके बाद इस वीडियो को मैं यहीं पे करूँगी एंड। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक, फिर बोल रही हूँ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। और यहाँ पे कर रहा है ये देखिए छोटा सा, इनको ना मैम ने प्रैक्टिस कराई होगी तो ना डांस पे इनको मतलब सॉन्ग पे डांस करना है। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।